नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सिर्फ सात दिन पीकर देखें शहद और लहसुन वाला जूस आपकी बॉडी पर होंगे बहुत ही बेहतरीन असर। जी हाँ, लहसुन और शहद में पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स पाए जाते हैं। अगर इन दोनों को मिलाकर यूज करें तो इनमें मौजूद तत्व बॉडी के लिए ज़्यादा फायदेमंद हो जाते हैं। लहसुन और शहद में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबायोटिक, एंटीफंगल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज कई तरह की बीमारियों से बचाते हैं। जी हाँ, तो शहद और लहसुन को मिक्स करके सात दिन तक पीने से क्या-क्या फ़ायदे हैं, आइए जानते हैं आज हम सभी इसी बारे में। कैसे बनाना है शहद और लहसुन का जूस, सबसे पहले तो ये जानिए। एक चम्मच शहद में लहसुन की दो या तीन कलियों को पीस करके मिला लेना है। दस मिनट बाद इसे एक ग्लास गुनगुने पानी में मिला करके आपको पीना है। शहद और शहद और लहसुन को पीने से फ़ायदा। शहद और लहसुन का जूस पीने से मेटाबॉलिज्म यानी कि फैट बर्निंग प्रोसेस तेज होती है, जिसकी वजह से आपका मोटापा कम होता है। इससे एक्स्ट्रा फैट कम होता है, जिससे वजन घटाने में आपको हेल्प मिलती है। जी हाँ, इसके अलावा शहद और लहसुन का जूस बॉडी में कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। कोलेस्ट्रॉल कम होता है तो आपकी सेहत के लिए जानते ही क्या फ़ायदा होता है, हार्ट डिजीज़ का ख़तरा कम हो जाता है आपके शरीर में। जी हाँ, इससे बॉडी की इम्यूनिटी भी बढ़ती है, जिससे सर्दी, जुकाम और वायरल फीवर से आपको राहत मिलती है, यानी कि किसी भी तरह के वायरस का आप पर जल्दी असर नहीं होता है। शहद और लहसुन के जूस में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो कि बॉडी को ख़राब बैक्टीरिया से बचाता है, जिससे फंगल इन्फेक्शन की आशंका कम हो जाती है, यानी कि आपको फंगल इन्फेक्शन से ये बचाता है। शहद और लहसुन का जूस बॉडी के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, तो ये आपके वजन को भी कंट्रोल में रखेगा, इससे डाइजेशन भी आपका सुधरेगा। ये बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी थी आज की आप सभी के लिए, क्योंकि इसके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।